हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माइड्यूप चैनल तो फ्रेंट्स आज मैं बात करने वाली 2021 KTM RC 390 के बारे में जो की टेस्टिंग के टाइम पे स्पोटेट हो चुकी है तो फ्रेंट्स जो न्यू जनरेश्ट्स टू सादू पूने के नियर स्पोटेड हुआ है तो फ्रेंट्स के अंदर हमें जो बाइक है वो हमें ब्लेक पेंट में देखने को मिली है और फ्रेंट्स के अंदर हमें सीट्स एंड फ्रेंट्स पेंडर फैरिंग फ्यूल टैंक पे जो है वो केमफ्लोईज के स्टिकर्स देखने को मिले और फ्रेंड वो साथ हमें ब्लैक और उइड कलर में देखने को मिलने वाली दो फ्रेंड इसके अंदर हमें निव डिजाइन देखने को मिलने वाला थो फ्रेंड इसके अंदर हमें नेक ट्यूक 390 का यह led headlight system में देखने को मिलने वाला है और इसका जो fly screen wrap है वो हमें इसके around देखने को मिलने वाला है और इसके एजिस है उसके अंदर हमें indicators and DRLs देखने को मिलने वाले है और इसके अंदर हमें new mirror place देखने को मिलने वाले है तो फ्रेंड इसके अंदर हमें better ergonomics देखने को मिलने वाले है और फ्रेंड जो टेस्ट मूल था उसके अंदर हमें निमेरे स्क्रीजिस और वैंट से देखने को मिले है तो फ्रेंड इसके अंदर हमें न्यू बार, सिट डिजाइन और लारजर फ्यूल टैंक देखने को मिला है और ये ओल है, वो हमें थोड़े पैटर डिजैन के साथ देखने को मिले है और ये हमें बन डाइडिंग के लिए मोरी जियर देखने को मिले है तो फ्रेंडिस के अंदर हमें हाई सीट देखने को मिलने वाली है और फ्रेंडिस के अंदर हमें new exhaust and heat seal भी देखने को मिलने वाला है तो फ्रेंडिस के अंदर हमें new light weight yellow wheels देखने को मिलने वाला है और फ्रेंडिस के अंदर हमें Duke 390 का इडिजर रेंश्मेंट क्लेस्टर और electronics देखने को मिलने वाला है तो फ्रेंड अगर बात करो इसके इंजिन के बारे में तो फ्रेंड इसके अंदर हमें 373cc इंजिन देखने को मिलने वाला है जो कि हमें same power and talk figures के साथ देखने को मिलने वाला है और फ्रेंड ये bike है वो इंडिया के अंदर इसी साल के end तक launch हो सकती है तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही दो फ्रेंडी सी तरह से हमारे न्यूव इन्फरमेटीव और अटोमोटी वीडियो टेक निक लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बील दबानर ना भूले ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपके पास जल से जल आए और फ्रेंड्स वीडियो चल लगाओ तो लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें